हेलो एव्रीवन वेल्कम यूट्यूब चैनल लेफ फॉर फिजिकल एजूकेशन आज हम लोग टॉपिक डिसकस करेंगे वह हमारा लीडर्शिप क्लास 11 की सेरीज में स्टार्ट कर रहे हैं तो इसमें हमारा लीडर्शिप लीडर्शिप अल्मोस्स सबको पता होती कि लीडर् कर रहे हैं चाहिए वो किसी भी मंटिनेशनल कंपनीज में हैं यह स्पोर्ट्स अंगेम्स से ही हम लोग बात करते हैं तो देखते हैं लीडर्शिप क्या है सो लीडर्शिप इस दा आर्ट ऑफ इंफ्लेंसिंग पीपल टॉप तोगेदर हार्मोनिसली इन अचीवमेंट लोगों को एक साथ काम करने के लिए होना चीओं उनको आप इंफ्लेंस करोगों लोगों को ताकि वो अकसात काम करें और अचीव करने के लिए किसी के लिए चाहे उनका professional goal हो, चाहे उनका personal goal हो, किसी का अपना personal goal होता है, किसी का professional goal होता है, अगर हम team की बात करें, तो उनका अपना goal अलग होता है, तो ये था meaning leadership का, आगे हम लोग दिखते है, leadership is the ability to intentionally provide positive influences on the lives and behavior of other, again ये बात कर रहे हैं आपए influence की, leadership का वो ability है, जो intentionally provide करती ह ये positive influence, मतलब आप उनकी life में कैसे कैसे positive influence की, उनको provide करते हो, उनको देते हो, उनको influence करते हो, तो मैं हाँ बात करी रहा था कि positive influence के उपर, again इसमें आ गया है, ये तो आप लोगों को positively influence करो, ये उनकी behavior में कोई changement लाते हो, ये अगर आपके leadership से, किसी के behavior में changement आ रहा है, तो मतलब आपकी बहुत leadership बहुत effective है, आपने जो words बोले हैं, आपने जो बात बोले हो बहुत effective है, तो हम definition के बात करते हैं, the capacity and will to rally men and women to a common purpose is called leadership according to wantogamary, ठीक है, वो capacity और will, will जो हमारे एक्चा सकती होती है, ठीक है, rally men and women, rally means हो कहा है, एक साथ लाना जा, men and women को एक साथ लिए किस common purpose के लिए, किसी work के लिए, किसी ambition के लिए, किसी goal के लिए, वो भी leadership है, the next है, leadership is the behavior that affects the behavior of people more than the behavior effect of the leader, according to law, perian, fanworth, यह बहुत बहुत अच्छी statement है, leadership क्या है, एक behavior है, जो किसको effect करता है, लोग को, जो लोग है, उनके behavior को effect करेगा, मतलब leadership किसको effect करेगी, जो people है, उनके behavior को, ना कि लोगों का behavior, leader को effect करेगा, अगर लोगों का behavior, leader को effect कर गया, तो फायदा क्या है, leadership का, इसलिए, जो leadership होती है, जो leader होता है, उसका behavior किसको effect करेगा, लोगों के behavior को, उसको effect करेगा, जैन हम लोग आपर next बात करते है, qualities of leader, of course, हम leadership की बात कर रहे हैं, तो we should know about the qualities of leader, सब्सक्राइब करते हैं अगर आपका लीडर एनर्जेटिक है बहुत एक्टिव है तो आप इसको प्रॉपर्ली डिफाइन करके पढ़ेंगे कि क्वालिटीज ओफ लीडर है क्या सबसे बात करते हैं अगर आपका लीडर एनर्जेटिक है बहुत एक्टिव है तो आप इसली जो चीजे हैं उस फिल्ड में आप उसको इसली मैनेज कर लोगे अगर सचोंगे आपका बहुत लिजी आए नहीं ही तो वह चीजे प्रपर दे olviden hr हुपाती जो हुभ कि कौटन ही बिलकुल लेजी है ईनर्जाटिक नहीं हो 그걸 लेडर शूट बी आरो इनर्जाटिक और जब आप शॉट भी कोना बहुत इम्पॉर्टन Hey debates Yeah अग प्रेटनेस थोना होना पड़ता है अगर आपके सब्सक्राइब करते हो या जो भी कॉंपटिशन सोते हैं उसमें डिफर्ट डिफर्ट जगे-जगे से प्लेइर्स आते हैं कंट्री से आते हैं वहां पर एफेक्शन दिखाते हैं दूसरे के लिए उनके बीच में थोड़ा फ आत दब देशिजन लेने की पावर एक जो लीडर होता है वो जो डिसिजन लेता है वो बिल्कुल एक तो उसके अंदर पावर होनी चाही है एक एग्स का क्योई नेगरा लेक्ट 2017 की वोलकप की बात करते हो तो दिस जोगिंदर सरवान से लास्ट ओवर कराना, बॉल आउट में सहवाग उतापा से बॉल आउट कराना, 2011 के वर्ल कप में आद देखलो, खुद को प्रमोट करना, युवरा सिंग के उपर, इन फ्रंट आफ मुथाया मुली धर्ण, तो यह सब क्या हैं, यह decision लेने की और आप लिडर हो, आपको टेक्निकली स्किल्ड होना पड़ेगा, आपको एक छोटी माइनर से माइनर चीज़े, पता होना चाहिए, जब तक आप दो आप टेक्निकली सकिल्ड नहीं हो, तो कहीने की है, आप थोड़ा लैक करोगे उस फिल्ड में, यह लिजान है, या कोई sports में captain है वो intelligent होना चाहिए situation को कैसे tackle करना है उसके लिए आपको intelligence आपके दिखानी पड़ेगी आपको अपनी mental ability दिखानी पड़ेगी अगर कोई problem आ गई है तो हर कोई इसको solve कर सकता है लेकिन आप किस तरीके से उसको solve करो कि उसका positive influence आपके team mate पर पड़े वहाँ पर आपको intelligence दिखानी पड़ेगी कोई एक simple solution है किस तरीके साब उसको solve करोगे एक complex solution है आप उसको simple way में solution कैसे उसको solve करोगे ये भी बहुत important है easy को हर कोई solve कर सकता है लेकिन कोई difficult situation आगे आप उसको easy way में उसका negative impact ना पढ़े किसी के ऊपर उसको कैसे solve करोगे वहाँ पर आपके intelligent check होती है then next हम लोग बात करते है teaching skills की of course एक leader होता है उसके अंदर teaching skills होनी चाहिए teaching skills in the sense अगर आप as a theory पढ़ा रहे हो या कोई teacher उसके उसके अंदर teaching skills होनी चाहिए अगर आप practical work है वहाँ पर आपको teaching skills अची होनी चाहिए then next point is creative होना चाहिए of course जब leadership के हम लोग बात कर रहे हैं तो कहीं न कहीं creativity दिखानी पड़ती है हम लोगों कोगे कहीं न कहीं new ideas innovative ideas use करने पड़ते हैं हम बार बार उस चीज़ को repeat नहीं कर सकते हैं जनरेशन जनरेशन चेंज होती है हर इंडी जो लिग दूसरे से अलग होता है तो वहाँ पर उन चीज़ों को उन ideas को उन techniques को थोड़ा innovative wave में सिखाना पड़ता है तो उस जो वे है innovative wave हो क्या है creativity आपको थोड़ा बहुत creativity करनी पड़ेगी यहां पर एक बहुत अच्छी quotation भी है मैंने सिंग दूनी की my goal is not to be better than annual answer but to be better than how I used to be तो बहुत अच्छी quotation आप सीखने को मिल सकते हैं यह भी सब एक leadership के form होते हैं लीडर्स की जो words होते हैं उनके हर word का एक statement का एक meaning होता है इन्ट्रेस्ट इन रिसर्च अगर आप बात करते हो रिसर्च की एक लीडर को थोड़ा research भी करना होता है मतलब उसका इंट्रेस्ट होना चाहिए research में research में कैसे यह नहीं तरह जो नुमारे new ideas है new techniques को हम लोग apply कर सकते हैं then next point हमारा good health health अच्छे होनी चाहिए जब तक आपके health अच्छी नहीं है आप एक example set नहीं कर सकते हो अपने जो batch mate है teammates है जबकि mates है उनके बीच में then dedication and determination अगर आप किसी अगर आप अपने work के लिए dedication नहीं दिखाऊगे तो आप किस बात के leader अगर आप अपने work के लिए अपने profession के लिए dedication नहीं दिखाऊगे तो वह आपका profession कोई उसकी value नहीं है और आपकी भी कोई value नहीं है तो the leader should be very dedicated and determination then next point है हमारा था high motor capacity high motor capacity means होता है कि leader जो leader है उसके अंदर उसके जो physical fitness component है वह पूरे अच्छे तरीके से होना चाहिए वह physically fit होना चाहिए उसके अंदर strength, speed, endurance, flexibility, coordinate abilities यह सब प्रपर तरीके से होनी चाहिए है अगर हम इसको हम sports related से हम बात कर रहे है तो जो उसको physical fitness components हमारे पांच वह प्रॉपर तरीके से होना चाहिए हम यह नहीं कह सकते कि सारे components 100% होंगे but almost 60-70% सारे होते हैं तभी आप हर चीज में social innocence उनके अंदर brotherhood, sympathy, cooperation, toleration, helping nature होना चाहिए, patience बहुत होनी चाहिए, honesty बहुत होनी चाहिए, यह सब चीजे देखने को मिलती है हमारे जो महिंद सिंग धोनी है उनके नेचर से भी आप इस चीच को सीख सकते हैं then logical decision maker, again वही बात हो रही है कि decision आपने तो ले लिया, decision हर कोई लेता है, लेकिन decision आपने logically कितना सही लिया है, कितना उसका positive influence पढ़ रहा है आपकी team पे, आपकी performance पे, आपकी competition पे, decision लेना, कि किस तरीके से आप उसको logically decision ले रहे हो, decision किस time पे, right time पे आप कौन सा right decision ले रहे हो जैसे कि मैंने बात करी थे, वर्ल्ड कप की जोगिंदर शर्मा, बॉल आउट हो गया, खुद को promote करना, यह बहुत सारी चीज़े एक छुलोटे example set करते हैं कि किस time पे आपने decision लिया है, then next point हमारा morality and loyalty, जो हमारे leaders होते हैं, उनको बहुत लोग follow करते हैं, तो अपने जो उनक जो morality है, उनकी किसी भी situation में वो भूलनी नहीं चाहिए, मतलब उनको पता होना चाहिए, क्या इस situation में क्या सही है, इसका impact जो spectators हैं, उसका impact जो other teams हैं, उनके batchmates हैं, teammates हैं, किसी भी type के हम लोग बात करते हैं, तो उन पे उसका impact गलत नहीं पढ़ना चाहिए, last point हम लोग बात करते हैं, good communicator, communication skills बहुत अच्छे होनी ची लीडर की, अगर लीडर में ही communication skills नहीं है, तो वो कैसे अपने team के साथ, कैसे अपने group के साथ बात करेंगे, जब तक उनके अंदर communication skills बहुत अच्छे हैं, वो easily उन चीज़ों को tackle करेंगे, situation को read करेंगे, उनकी problem को solve करेंगे, कभी कभी ऐसे भी players आते हैं, कि जो अपनी problem बताते नहीं है, तो leadership, leader का ही यही काम होता है, कि बिना बताया, उनकी problem को भी समझना, तो जब तक communication skills बहुत अच्छे होंगे, आप easily उसको tackle कर लोगे, मैंने सिंग धोनी के बात करते हैं हम लोग, तो उनकी में अंदर भी यही चीज़ है, कि वो जो उनके teammates उसके अंदर से best निकाल सकते हैं, कैसे leadership का भी effective, अगर आप देखो qualities तो यह है कि, कैसे आप अपने teammates का, जो best से best आप उससे निकलवारे हो, best से best performance आप उससे निकलवार हो, यह एक बहुत अच्छी चीज़ होती है, leadership की, यहाँ पर quotation again है, leadership is the capacity to translate vision into reality, बहुत अच्छी quotation है, leadership क्या है, वो capacity, जो आप सोचते हो, उसको आप reality में उसको apply कर रहे हो, जो आपने सोचा है, उसको reality में उसको apply कर रहे हो, तो यह भी एक बहुत अच्छा quotation है, नेक्स हम लोग बात करते हैं, role of leader, हमने qualities पढ़ी हैं, लीडर के roles क्या होते हैं, जोसकी duties हैं, जोसकी responsibilities हैं, leaders की, first one is structuring the situation, structure मतलब situation को read करना, situation को बनाना, अगर आपने देखा होगा, चक्द इंडिया अगर आप लोग ने देखी होगी, तो उसमें कैसी situation रहते हैं, कि कुछ north से आते हैं, कुछ south से आते हैं, कुछ north इस से आते हैं, उनके बीच में combination नहीं होता है, दोस में अच्छे players होते हैं, वो उन दोनके बीच में collision होता रहता है, तो जो coach होता है सारुक खान, वो ऐसी situation मनाता हैं, जिसमें वो लोग सब एक साथ आने लग जाते हैं, तो leader का सब आपके family में, आपके group में, आपकी class में, college में, बहुत सारे लोग होते हैं, तो हर किसी का behavior अलग होता है, हम individual है, individual का behavior का compare करोगे तो अलग से, एक दूसरे से अलग होता है, तो कैसे उन behavior को control करना, आपकी team में aggression वाले भी होंगे, आपकी team में patience वाले भी होंगे, आपकी team में जो दोनों चीज़ हैं, उनमें वो भी होंगे, तो आपको कैसे उनके behavior को control करना है, मैंने सिंग को देखा होगा, जब भी कोई ground पे player अपना aggressive behavior दिया तो वो उसको जाके control करता है, उसको शान्थ करता है, तो यह चीज होनी चीज़ है, इस speaking for the group, leader के अंदर सबसे बड़ी, उ इसके सामने जाते थे वो, और जैसे ही टीम जीतती है, उसका जो मैनब्द मैस था, उसको बोलता है, आप जाओ, conference में जाओ, तो यह भी बहुत अच्छा point है, जब आपके team हार थी है, आपका group जब पीछे है, तो वहाँ पे captain है, leader है, वो front से lead कर रहा है, और जैसे winning moment है, तो जो आगे, जो मैने बने, जो जिनका role जादा है team में, उनको आगे लेके जाना, यह भी बहुत अच्छा एक point है, then planning for the group, आप leader हो, आपका काम होता है, कि अपने team के लिए, group के लिए, क्या करना है, planning करना है, उस planning के according, आपको हर किसी को set करना पड़ेगा, आप हर किसी के leader करो ले, आप किस से कौन सा part execute करवाओगे, आप कब किस से part execute करवाओगे, आप किस से part execute करवाओगे, सबसे पहले जाता है, मैंने इस example दिया था, आपका अभी press conference का representative, वो एक पुरी team का representative होता है, जो हमारी country का captain होगा, Indian team का, वो पूरे हमारी इंडिया का है, जितने भी हम population है, हमारा representative है, leader है, leader as a control of internal relationship, देखो ऐसा होता है कि हमारी team में भी बहुत सारी छोटी मोटी, minor, minor adjustments नहीं हो पाती है, क्योंकि हर individual का behavior अलग होता है, तो internal जो relationship है, internal जो behavior है, उसको भी control करना, hold करना, उसको बहार तक ना आने देना, ये सब काम कि leader का होता है, leader as an exemplar, मतलब leader एक example की तरह set करता है, बहुत सारी situation में देखा होगा आपने, जो हमारे leaders होते हैं, वो as a example set करता है, अपने teams के लिए, example set करता है, normal public के लिए भी, spectators के लिए भी, क्या चीज़ सही है, क्या चीज़ नहीं है, कैसी situation में कैसा खेलना है, कहां पे आप आपको brotherhood दिखानी है, कहां पे आपको discipline maintain करके रखना है, कहां पे आपको ये सब चीज़े apply करनी होती है, तो जब तक एक leader खुद example set नहीं करेगा, तब तक उनकी teammate पे उसका effect नहीं पड़ेगा, जब आप example set करते हो, तो आपके teammate भी बोलता है, हमारे captain ना आगे से lead के आए, तो same way situation होते हैं, किसी भी profession में, leadership खाली sports के लिए नहीं है, किसी भी profession के लिए है, कोई भी जगे आपको इसकी need पड़ सकती है, so these are the qualities and roles of leader, I hope so video आपको समझ में आगा, अगर कोई भी issue है, कोई भी queries है, तो आप उसको comment section में फूस सकते हैं,